आज संसद के विशेष सत्र का तीसरा दिन है। लोकसभा में आज महिला आरक्षण बिल पर बहस होगी और कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने बुधवार को महिला आरक्षण बिल पेश किया था। महिला आरक्षण बिल पर बहस के लिए कांग्रेस की मुख्य वक्ता सोनिया गांधी होंगी। ये सूत्रों के हवाले से दे रहे हैं आपको अहम खबर। चर्चा के लिए लोकसभा में सुबह 11 से शाम 6 बजे तक का वक्त अलॉट किया गया। तो क्या है महिला आरक्षण बिल, ये आपको तफसील से बता रहे हैं। लोकसभा में 19 सितंबर को 128वां संविधान संशोधन बिल यानी नारी शक्ति वंदन विधेयक पेश किया गया। इसके मुताबिक लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% रिजर्वेशन लागू किया जाएगा। इस फॉर्मूले के मुताबिक लोकसभा की 543 सीटों में से 181 महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी। केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने इस बिल को पेश किया। इसके साथ ही उन्होंने बिल की खासियत और इससे होने वाले फायदे भी बताए। खबर है कि कांग्रेस की तरफ से इस बिल पर मुख्य वक्ता सोनिया गांधी होंगी। सूत्रों के हवाले से दे रहे हैं खबर आपको। हमारे साथ इस अहम खबर पर हमारे political editor Anil Mor phone line पर मौजूद हैं। अनिल, आज का दिन बेहद अहम है। कल बिल को पेश कर दिया गया केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल की तरफ से। आज महिला आरक्षण बिल पर बहस होगी। अनिल, इस खबर की अहमियत को किस तरह समझ सकते हैं? ये बिल काफी अहम है और अब तो श्रेय लेने की होड़ भी लगी हुई इस बिल को लेकर।
बिल्कुल ठीक कहा मुमताज आपने। नारी शक्ति वंदन विधेयक पर आज सदन में काफी हंगामा देखने को मिलेगा। कल जो विधेयक लोकसभा के पटल पर रखा गया था केंद्रीय मंत्री की तरफ से, आज इस बिल पर जो बहस होनी है कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष विपक्ष आमने सामने दिखाई देंगे और खासतौर से सत्ता पक्ष विपक्ष में दोनों ही जो दलों की जो सांसद है, महिला सांसद है, वो आमने सामने होगी। अगर सरकार की बात कर ले, सरकार की तरफ से जो केंद्र में मंत्री है, केंद्रीय मंत्री है, वो कहीं ना कहीं अपनी बात रखती नजर आएगी। चाहे हम बात करें Nirmala Sitaraman की बात करें, Smriti Irani की बात करें, जो पार्टी की जो दूसरी सांसद है भारती पवार, अपराजिता सारंगी, कहीं ना कहीं महिला बिल पर ये अपनी बातें रखेगी और कहीं ना कहीं विपक्ष को घेरने का काम करेगी। वहीं विपक्ष की बात करें, विपक्ष भी कहीं ना कहीं इस बिल पर सरकार को घेरने का काम करेगा। कांग्रेस की तरफ से खुद सोनिया गांधी इसकी आज कहीं ना कहीं बागडोर संभालेगी और कहीं ना कहीं इस विधेयक पर पूरा हंगामा देखने को मिलेगा। जहां बीजेपी कहीं ना कहीं इस बिल पर पूरा क्रेडिट लेगी, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ से इसी बात पर जोर दिया जा रहा है कि सबसे पहले जो ये विधेयक था जब राज्यसभा में पास किया गया था, वो कांग्रेस की तरफ से किया गया था, कांग्रेस की यूपी की सरकार थी, तो कहीं ना कहीं दोनों ही तरफ से क्रेडिट लेने की होड़ रहेगी। जो विधेयक है, विधेयक में जो जो प्रावधान रखे गए, इस प्रावधानों को लेकर कहीं ना कहीं भले ही मोटे तौर पर विपक्ष इस विधेयक का समर्थन करे, लेकिन कहीं ना कहीं जो इनके क्लोज रहेंगे, जो प्रावधान रहेंगे, इसमें कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष विपक्ष एक दूसरे के सामने खड़े नजर आएंगे।
तो जाहिर है अब श्रेय लेने की होड़ भी लगी रहेगी अनिल, क्योंकि ये तो तय है अनिल कि ज्यादातर पार्टियां महिला आरक्षण बिल के हक में है और कोई भी सियासी जमात, कोई भी राजनीतिक पार्टी अनिल ये जोखिम लेगी भी नहीं कि इस बिल का विरोध किया जाए।
बिल्कुल, देखिए ज्यादातर जो दल हैं कहीं ना कहीं इस बिल का समर्थन करते नजर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जो विपक्षी दल हैं कहीं ना कहीं जो विधेयक है, विधेयक में जो क्लोज डाले गए हैं उनको लेकर कहीं ना कहीं विरोध जता सकते हैं। जैसे राज्यसभा में कल जो मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से बयान दिया गया था कि जो 33% जो आरक्षण रहेगा महिलाओं के लिए, चाहे लोकसभा में चाहे विधानसभा में, उसमें 33% आरक्षण में आगे किस तरीके से जो है आरक्षण है, रिजर्वेशन है, वो किस तरीके से रहेगी। तो कहीं ना कहीं जो इस तरीके के जो प्रावधान रहने वाले हैं, इन सभी बातों पर कहीं ना कहीं विपक्ष सरकार को घेरने का काम करेगा। वहीं कहीं ना कहीं कांग्रेस लगातार यही कह रही है कि जो ये विधेयक था सबसे पहले कांग्रेस की तरफ से लाया गया था। वहीं जो बीजेपी है, बीजेपी भी कहीं ना कहीं जो आज जैसे मैंने आपको बताया कि जो केंद्रीय मंत्री हैं Nirmala Sitaraman, Smriti Irani, वो कहीं ना कहीं आज पूरी की पूरी बागडोर संभालती नजर आएगी।
जी ठीक है अनिल, आपने देखते हैं आज किस किस तरह से इस बिल पर बहस होगी सदन में। बहुत शुक्रिया आपका इस बातचीत के लिए, जानकारी के लिए अनिल।